Hi friends, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken gravy की रेसिपी। तो हम लोग इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे। घर में जो चीज़ें मौजूद होती है उसी की हम chicken gravy बनाएंगे। बिल्कुल आसान सी रेसिपी है। आप लोगों को वीडियो को पूरा देखना है एंड तक बिना स्किप किए। वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक किलो के करीब चिकन लिया है, एक फुल चिकन है ये। इसे मैंने बहुत ही अच्छे से वॉश कर लिया है, क्लीन कर लिया है। तो इसे हम मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए मैं वन टेबल स्पून इसमें नमक ऐड करूँगी और हल्दी पाउडर वन टीस्पून के करीब इसमें जाएगा। इसे हम मिक्स करके ऐसे ही छोड़ देंगे जब तक हम मसाला रेडी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने ऑयल लिया है, वन कप के करीब ऑयल मैंने कढ़ाई में डाल दिया है, गर्म हो चुका है ऑयल। तीन medium size की प्याज मैंने कट कर ली हूँ। देखिए तेल में मैंने प्याज को ऐड कर दिया है। थोड़ा सा नमक इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून के करीब, तो बिरिस्ता बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी बन जाएगा और फटाफट से बनेगा, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे देखिए प्याज मेरी गोल्डन हो चुकी है, इसी तरीके के हमें चाहिए, इससे ज़्यादा गोल्डन नहीं करनी है। देखिए इस तरीके की प्याज हमें चाहिए। अब इसे मैं फटाफट से निकाल लेती हूँ, नहीं तो वो ब्राउन हो जाएगी। तो देखिए प्याज को मैंने निकाल लिया है, बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी प्याज मेरी बन के रेडी हो गई है। अब उसी तेल में हम ऐड करेंगे आलू। तो आलू को मैंने कट कर लिया है, तीन medium size के आलू मैंने यहाँ पर लिए हैं। इसे मैं फ्राई करूँगी। यहाँ पे आलू ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालिए, आपको नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं। आलू को हमें ज़्यादा नहीं गलाना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हमें एटी परसेंट तक ही इसे कुक करना है। तो देखिए आलू मेरे फ्राई हो चुके हैं, मैंने इसे ज़्यादा नहीं फ्राई किया है। अब हम उसी तेल में, तेल को मैंने निकाल लिया है, थोड़ा सा ही तेल मैंने यहाँ पर ऐड किया है कढ़ाई में। इसमें मैं डालूँगी दो टेबलस्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और भून लेंगे मसाले में। अब इसमें मैं ऐड करूँगी dry coconut paste. तो सूखा खोपरा जो होता है उसमें मैंने थोड़ा सा हरा धनिया ऐड किया था और उसकी फ़ाइन पेस्ट बना ली थी, इसमें ऐड कर दिया है। बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनती है इससे। इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे सब मसालों के साथ। अब यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई मसाले लिया है, जिसमें कि मैंने लिया है हल्दी पाउडर वन टीस्पून के करीब, लाल मिर्च पाउडर यहाँ पे ली हूँ one tablespoon, one tablespoon धनिया पाउडर और वन टेबलस्पून चिकन मसाला जो होता है वो मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। अगर आपके पास चिकन मसाला नहीं है तो ये जितने भी मसाले हैं उसके आप डबल क्वांटिटी ले लीजिएगा, तो वही आप लोगों को जायका मिलेगा ग्रेवी में। और वन टीस्पून के करीब इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड कर दीजिएगा। तो देखिए ड्राई मसाले इसमें मैं ऐड कर दूंगी और इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए भून लूँगी सब मसालों के साथ।
थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे क्योंकि ड्राई मसाले डालने के बाद पानी ऐड करना ज़रूरी होता है, नहीं तो मसाले जो है जल जाते हैं। हाफ ग्लास के करीब मैंने पानी इसमें ऐड किया है। इसे भी मिक्स करते हुए अच्छे से हम लोग भून लेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटर। तो देखिए टमाटर को मैंने बारीक कट कर लिया है। दो medium size के टमाटर मैंने यहाँ पे कट कर ली हूँ। तो देखिए टमाटर को भी मैंने इसमें ऐड किया है और अच्छे से भून लिया है। टमाटर को हमें बहुत ही अच्छे से भूनना है, तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढक देंगे तो टमाटर हमारे गल जाएंगे। फ्लेम को लो रखना है। तो देखिए यहाँ पे पाँच मिनट मेरे पूरे हो चुके हैं। अब मसाला हम लोग चेक करते हैं। तो देखिए टमाटर बहुत ही अच्छे से घुल चुके हैं मेरे। लो फ्लेम पर ये पाँच मिनट से ऐसे ही कुक हो रहा है मसाला। अब हम इसमें ऐड करेंगे onion. देखिए बिरिस्ता जो हम लोग ने बनाए थे स्टार्टिंग में, उसे मैंने क्रश कर लिया है, इसमें ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है बिरिस्ता डालने से। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से सब मसालों को मिक्स करते हुए भून लेंगे। तो देखिए मसाला मेरा बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन जो हम लोग ने मैरिनेट करके रखा था हल्दी और नमक डाल के। इसे हम मसाले के साथ अच्छे से भून लेना है। फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक। तो नमक अपने हिसाब से आपको ऐड करना है, क्योंकि हम लोग ने चिकन जब मैरिनेट किए थे तब भी हम लोग ने नमक ऐड किया था। बिरिस्ते में भी नमक है, तो नमक बिल्कुल हिसाब से ही डालना है। तो इसे भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसे ढककर हम लो फ्लेम पर छोड़ देंगे दस मिनट तक। तो मिलते हैं दस मिनट बाद। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दस मिनट मेरे पूरे हो चुके हैं और चिकन जो है बहुत ही अच्छे से मेरा पक रहा है और ये पूरी तरीके से अभी तक नहीं पका है। तो इसे हम एक बार चम्मच से चला लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू जो हम लोग ने फ्राई करके रखे थे। एटी परसेंट ही इसे हमने फ्राई किया था। तो अब ये इसमें आराम से गल जाएंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और सब चीज़ों को अच्छे से हम लोग मिक्स करेंगे। तो देखिए मैंने सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब लो फ्लेम पर इसे ढककर रख देंगे। दस से पंद्रह मिनट तक हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। मिलते हैं दस मिनट बाद। तो देखिए दस मिनट मेरे पूरे हो चुके हैं। हमारी ग्रेवी बहुत ही अच्छे से बन चुकी है और ये जो आलू और चिकन है वो भी गल चुका है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से गल चुका है। यहाँ पे मेरी ग्रेवी बनके रेडी हो चुकी है। इसे हम गार्निश करेंगे फ्रेश हरे धनिए के पत्तों के साथ।
तो बहुत ही टेस्टी डिश यहाँ पे बन जाती है कम समय में। बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। तो मैं आप लोगों को डिश आउट करके बताती हूँ। तो देख सकते हैं आप लोग कितने इजी तरीके से हम लोग ने इस ग्रेवी को बनाया है। घर में जो चीज़ें रहती है उसी की हम लोग ने ग्रेवी बनाए हैं और बहुत टेस्टी बनती है, बहुत ही जायकेदार ये डिश बनती है और टाइम भी बिल्कुल भी नहीं लगता है, मेहनत भी नहीं लगती है। तो आप लोग भी इस डिश को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना है आप लोगों को। नीचे दिया गया कमेंट बॉक्स है, उसमें कमेंट ज़रूर करना है। और जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।